Hello friends, welcome to my new video. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग command prompt के अंदर फ्रेंड्स फॉन्ट कलर को चेंज करना सीखेंगे। कमांड के माध्यम से भी फॉन्ट कलर को चेंज करना सीखेंगे और प्रॉपर्टीज़ के अंदर भी जाकर आपको बताएंगे कि किस तरह से आप प्रॉपर्टीज़ के अंदर जाकर फॉन्ट कलर को चेंज कर सकते हैं या फिर बैकग्राउंड के कलर को कैसे चेंज कर पाएंगे। तो इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हमें command prompt को ओपन करना होगा। तो command prompt को ओपन करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, बट मैं आपको सबसे इजी तरीका बताता हूँ। हमें कीबोर्ड से विंडो प्लस are की को प्रेस करना है एंड यहाँ पर हमें cmd टाइप करने के बाद ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा command prompt ओपन हो गया है। अब यहाँ पर हम कलर कमांड के माध्यम से इसके फॉन्ट कलर को चेंज करना सीखेंगे कि कैसे कलर कमांड के यूज़ से फॉन्ट कलर चेंज किया जाता है, और फिर आपको बाद में बताएंगे कि कैसे आप इसके प्रॉपर्टीज़ के अंदर जाकर फॉन्ट कलर या बैकग्राउंड कलर को स्क्रीन के चेंज कर पाएंगे। कलर कमांड के यूज़ से फ्रेंड्स फॉन्ट कलर चेंज करने के लिए हमें यहाँ पर टाइप करना होता है कलर, उसके बाद यहाँ पर टाइप करेंगे ए, उसके बाद इंटर की को प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारे फॉन्ट कलर चेंज हो गया है। इस प्रकार आप ऐसे टाइप करते जाएंगे बी सी डी तक, उसके बाद इसी तरह से ये आपका फॉन्ट कलर चेंज होते जाएगा। इसका कुछ लिमिट होता है कहाँ तक इसके कौन से कोड होते हैं। तो कोड जानने के लिए आप यहाँ पर देखिए कलर लिखने के बाद मान लीजिए जेड लिख देते हैं। तो जेड लिखने के बाद इंटर की को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पर कोड दे दिया है कि यहाँ पर कौन से कलर का कोड क्या होता है। जैसे यहाँ पर देखिए ब्लैक का कोड अगर फ्रेंड्स यहाँ पर नंबर डिजिट में देखा जाए तो ज़ीरो होता है। ये देखिए जो नंबर डिजिट होते हैं वो ज़ीरो से लेकर नाइन तक होते हैं। तो ज़ीरो से लेकर नाइन तक जो डिजिट होते हैं उसके देखिए कौन से कलर से कौन सा कोड बनता है, यहाँ पर देखिए उसके जस्ट सामने दिया गया है। उसी प्रकार यहाँ पर देखिए अल्फ़ाबेट में अगर देखा जाए तो ए से लेकर एफ तक हमारे यहाँ पर देखिए लेटर के कोड होते हैं। तो इस प्रकार आप इस कोड की यूज़ से फॉन्ट कलर को चेंज कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे प्रॉपर्टीज़ में जाकर आप फॉन्ट कलर या फिर इसके पॉपअप कलर या पॉपअप बैकग्राउंड या बैकग्राउंड कलर को कैसे चेंज कर पाएंगे। तो इसके लिए फ्रेंड्स हमें यहाँ पर देखिए कॉर्नर में यहाँ पर लेफ्ट और राइट क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए हमें प्रॉपर्टीज़ वाले ऑप्शन में जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स इसमें देखिए यहाँ कलर्स का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर फ्रेंड्स कलर्स वाले ऑप्शन में जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिया गया है। यहाँ से आप स्क्रीन टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हैं। एंड यहाँ पर सेकंड ऑप्शन दिया गया है स्क्रीन बैकग्राउंड का कलर चेंज कर सकते हैं। थर्ड ऑप्शन दिया पॉपअप टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हैं।
एंड इसमें नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया पॉपअप बैकग्राउंड का कलर यहाँ से चेंज कर सकते हैं। एंड यहाँ पर देखिए इसके ओपेसिटी को भी यहाँ से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको कलर कमांड की यूज से एंड प्रॉपर्टीज़ में जाकर इसके आल कलर को चेंज करने का इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ गया होगा। अगर फ्रेंड्स आपको कहीं भी कोई भी डाउट है तो आप तुरंत उसको कमेंट में पूछिएगा, उसका सोल्यूशन मैं पूरी तरह से दूंगा। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि फ्रेंड्स ऐसे और इम्पोर्टेंट वीडियो जब भी मैं चैनल पर अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। Thanks for watching my video.